इसके लिए हमें प्यास चाहिए प्यास हम दो अदद मीडियम साइस की लेंगे और इसे हम चौपर में डालेंगे लहसन के जवे हम लेंगे तीन से चार अदद इसे भी हम चौपर में डालेंगे जिंजर यह निके अद्रक हमें चाहिए एक इंज का टूकड़ा इसे भी हम स्लाइस में कट करके इसी में शामिल कर देंगे हरी मिर्चे हमें चाहिए 2-3 अदद इसे भी हम इस तरह मोटा मोटा काट के इसमें डाल लेंगे हरा धनिया हमें चाहिए 2-3 टेबल स्पून भार के यह भी हम इसी में शामल कर लेंगे और इसे हम अच्छे से चाप कर लेंगे अगर आपके पास चापर नहीं है तो आप हरा धनिया और हरी मिर्चो को आप बारी काट लें छुरी की मदद से और जो प्यास अद्रक और लेसन है तो इसे आप कदुकश की मदद से कदुकश कर लें मकसद इसे सिरफ बारीक करना है यह आप देख सकती है कि अच्छे से यह बारीक हो गया है अब हम इसमें कीमा एट करेंगे मैं यहाँ पे 500 ग्राम्स बीफ का कीमा यूज़ कर रही हूँ और मैं यह बात बताती जाओं कि आप फ्रेश कीमा यूज़ करें जो कि होममेट हो और श anlatा ताजा बना हूँ तो अ हरी दें ताजा बना हूँ आप इसमें यूज़ करें इसमें 3 टेबल स्पोन भर के भुने वए चर्णो का पाउडर डलेंगे 1 1 1.5 टेश्पून हम इसमें भुना हूँ और बाए. रोडने जीरा 1 तेबल स्पोन एक मिर्चे पसंद परता हैं खिए 1 डेबल ढनुग के लिए नमक मिर्चे 1 ठेंच सबस्केफ Update ऑसबंक पारने हैं एक अदर हम इसमें अंडा एड़ करेंगे, अब हम इसे अच्छे से चॉप कर लेंगे, फिर से हमने इसे इसी तरह चॉप कर लेना है, अगर आपके पास चॉप पर नहीं है, तो बारी कीमा आप लें, जो कि दो बार मशीन से निकला हुआ हो, और इसी तरह सारी चीजे इसमें शामिल करके, आप इसी तरह का मिक्सर बना लें, अच्छे से से गून लें, तो ये मिक्सर आपका बन जाएगा, ये मिक्सर हमारा त्यार है, अगर बहुत ज़्यादा नारम हो रहा हो मिक्सर, तो आप इसे 15-20 मिनिट के लिए फ्रिज में बना रही हूँ, हाथों पर पानी लगाते हुए, इस तरह करके, हम मीडियम साइज के कौफते बना लेंगे, सारे कौफते इसी तरह बिना क्रेक्स के दबा दबा कर हमने बना लेने हैं, और इससे हमने फ्रिज में रख लेना है, अब हम इसके लिए करी बनाएंगे, करी बनाने के लिए हम एक पॉट लेंगे, और इसमें हम तक्रीबार आधा कप ओयल डालेंगे, कीन से चार हम हरी लाइचीस में तोर के डालेंगे, हलका सा फ्राय करेंगे, और इसके बाद हम इसमें अद्रक और लेसन का पेस्ट एड़ करेंगे, एक टेबल स्पून भरके, हमने इसमें अद्रक और लेसन का पेस्ट एड़ कर लेना है, अच्छे से हमने इसे भून लेना है, अब हम इसमें टोमेटो प्यूरी एड़ करेंगे, तीन अदर मीडियम साइज के टमाटर मैंने लिए, जिसे मैंने ब्लैंट कर लिया है, बिना पानी के, इसमें हम नमक एट करेंगे, वन टी स्पून, टेस्ट के साफ से आप एड़्जस्ट कर लें, सुख मिच का पाउडर इसमें हम डालेंगे, टू टी स्पून, या पर टेस्ट के साफ से ये भी आप एड़्जस्ट कर लें, हल्दी पाउडर हम इसमें डालेंगे, वन टी स्पून, धन्या पाउडर हम इसमें डालेंगे, वन टेबल स्पून, जीरा पावडर हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून अब हम इसे अच्छे से भूनेंगे साथ ही मैं इसमें यहां पर 1 टी स्पून भरके देगी लाल मिर्च या फिर कश्मीरी मिर्चे कश्मीरी लाल मिर्चेज से कहते हैं तो मैं इसमें 1 टी स्पून एट करूंगी इसे बहुत ही अच्छा सा कलर आता है अच्छे से हम इसे फ्राइब करेंगे इसे हमने फ्राइब करने के लिए छोड़ देना है जब तक मसाला अच्छे से भुन जाए और जो टो माटन है जो हमने इसमें टोमाटन प्यूरी एट की है तो इसका पानी अच्छे से पुश्क होना चाहिए और इसका अलग हो जाना चाहिए अब एम एक ब्लेंडर लेंग कि इसमें उसमें हम ब्रॉब की प्या आड्ड करेंगे एक अगर बित जादा ब्रॉब कर ली एगए पर लाइंगे र यह इसमें अब धेक सकती है कि घॉ मनें टेमाटर ब्लेंड कर कि आड़ तो वह अच्छे से अपराइब जो ब्लेंड यह आड़ रहा है अब इसमें भैस इसे अपून लेना है अब हमने मसाले को तकरीब 8-10 मिनट के लिए भूनना है पहले के तीन से चार्व मिनट हमने इसे अपूनना है और इसके बार ढख हमने इसे रख लेना है अब हम इसे ढग कर रखेंगे और इसके बाद हम इसे फिर से भूनते जाएंगे 8-10 मिनट लगते हैं मसाला भूने में अगर नीचे लग रहा हो ताब इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकती है लेकिन यह है कि जितना अच्छा आप मसाला भूनेंगी तो उतने ही अच्छे इसकी ग्रेवी बनेगी परी बहुत ही जबरदस बनेगी नमक हम इसमें एड़स्ट कर सकते हैं अपने डेस्ट के इसाब से इस टेज़ पर मैं इसमें थोड़ा सा भूना वा और कोटा हूँआ जीरा अट करेंगी और अच्छे से गून लूँगी याद रखें कि इससे पहले जो मैंने जीरा पाउडर डाला था वो सिंपल जीरा पाउडर था वो मैंने भूना हुआ नहीं था इस टेश पे जब मैं डालूँगी तो वो मैंने भूना हुआ है और इसका पाउडर मैंने बना कर इसमें एड़ कर लिया है अब हम फिर से कोफते निकाल कर इसमें एड़ करेंगे मसाला हमारा अच्छे से त्यार हो गया है और इसका अलग हो गया है कोफते हम इसमें रखेंगे और इसके बाद कोफतों को हमने बिल्कुल इसमें चमच नहीं चलाना कपड़ी की मदद से हमने देच की या जिसमें भी आप इसे पका रही हो याद रखें कि एक तो खुले मूँ वाली देच की कड़ाई कुछ भी हो आप खुले मूँ वाली ले और इस तरह करके पकड़ के आप इसको ऐसे हिलाएं इस तरह करके आपने इसको हिला लेना है और आँच हलकी करके ढखकर हमने इसे 5-6 मिनट पहले के 5-6 मिनट हमने इसे ऐसे ही ढखकर हलकी आँच पे कुक कर लेना है 5-6 मिनट हो चुके हैं अब हम इसमें उबलता हुआ पानी एड़ करेंगे एक गलास में यहां पेस में उबलता हुआ पानी एड़ करी हूँ और हलका हलका सा मिस्तर करके इसमें चम्मत चला लेंगे बहुत ही हलका सा कौफतो को हम टर्न कर लेंगे अब अब 10 मिनट के लिए पकाएंगे दस मिनट हो चुके हैं ग्रेवी हमारी रेडी है आपको जितनी पसंद हो आप उतनी ग्रेवी रख सकते हैं आखिर में हम इसके उपर 1.5 टी स्पून गरम मसाला एड़ करेंगे भुना हुआ और कुटा हुआ जीरा मैं यहां पेस में थोड़ा सा फिर से एड़ करी हूँ वन बाई 4 टी स्पून यह आपके टेस्ट पर डिपैटना अगर आपको बहुत ज्यादा नहीं पसंद तो आप मत डालें इसमें हम फैनुग्रीक लीव्स यानिके मेथी डालेंगे खुश्क मेथी जिसे कहते हैं कसूरी मेथी वह हम इसमें वन टी स्पून डालेंगे और इसको बिलकुल हलकी आँच पर पांच मेंट के लिए दम पर रखके छोड़ देंगे और यह हमारे कौपते तयार हैं बहुत ही सिंपल और बहुत ही डिलिशियस रेसिपी है आप इसे जरू ठाई कीजिए मैंने इसे अबले हुए अर्णो के साथ गार निश किया है और इसके उपर हरा धनिया डाला है तो आप इसे जरू ठाई कीजिए और अगर आपको कोई भी क्वेस्टन करना हो तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा. थेंक यू फॉर वाचिए.